Hello friends, myself follow, स्वागत आप का मैंन चैनल में आज मैं आपको बताऊंगा YouTube की कुछ HTC Tricks के बारे में जो आपको एक बार ट्राइ करने चाहिए तो तो ले friends, वीडियो स्टार्ट के जाए और वीडियो स्टार्ट करन से पहले आप सो गुस्ट है आप मैं चैनल को सब्सक्राइब कर दे अब बेल में सुप्रिकेशन दबादे ताकि आप मैं कोई नग्स अबडिक ना मिस कर पाए आप सभी वो पता है कЕ ओल्मस्ट सारे अप्लिकेशन में डाक मोड आगा हैं तो जो फर्स सेटिंग हम आज करेंगे हो है यूटूब डार्क मोड शेटिंग डार्क मोड के कही चारे फायरे में फॉर एक्जाम्पल आंको प्रदाबाब कम आती है और बैटरी भी बहुत कम यूसर होती है तो टार्क मोड एनेबल करने के लिए सबसे बहुत हम जाएंगे यूटूब सेटिंग्स में पिर जाएंगे जन्रल में जन्रल में जाने के बाद अब हमें क्लिक करना है डार्क थिम और वहां जाके एनेबल करना है लग रहा है ना यूनिक यह हो गई डार्क मोड अब बढ़ YouTube में कुछ ना कुछ देखते रहते हैं और कई बार ऐसी content आया की है जो हम नहीं चाहते हैं कई बार ऐसा होता है कि कई फ्रेंट्स हमें link बेखते हैं कि आप ये वीडियो देखो ये देखे रहे जैसे ही open करते हैं फिर हमें उस वीडियो की related ही content suggestion वे आती है और हम ऐसे वीडिय suggestion चाहते हैं जो हमें useful हो तो इस situation में हमें equivalent tab यूज करना है तो इकोगरणीटो ओपन करने के लिए सबसे पहले हम settings में जाएंगे उसके बाद turn on equivalent tab पे click करेंगे अब हम जो भी search करना चाहते हैं या search कर सकते हैं या कोई भी दी होई link हम open कर सकते हैं या और इससे हमारा जो भी इंकोबरणीटो पे click करना है और उसके बाद turn off इंकोबरणीटो पे tap करना है तो इससे off हो जाएगा और हमारी previous version में आ जाएजी तो इससे बढ़ते हैं next setting पे कई बाद यसा होता है कि हम वीडियो देख्ते रहते हैं देख्ते रहते हैं और हमने time का पता है नहीं चलता तो इस condition में YouTube के SEO setting आधी है जो हमें remind करेगी कि आपको एक break लेना चाहिए तो चलिए बता रहता हूं केशी इसको enable करेगा है तो first of all हम जाएगे setting में फिर हमें click करना है चनरल में अब हमें first option को select करना है remind me to take a break अब इसको हम enable कर देंगे अब हम अपने हिसाब से timing set कर सकते हैं दस में पंदा में एक गांटा दो गांटा जो पी हो सब्सक्राइब हमें five minutes select कर रहा हूं तो तो हमें okay play tap करना है तो हमें five minutes wait करना हुग है तो देखिए आप वीडियो देख रहा हूं तो देखिए तो देखिए पांच में रोट के बाग महीं कुछ इस्टापना message लाएगा सब्सक्राइब होने लगी तो चलिए वड़ते हैं next setting पर कई बार ऐसा होता है कि हम अपने एक वीडियो बनाई होती है और हम पूरी family को दिखाना चाहते हैं तो सब्सक्राइब हम घर पे हैं एक वीडियो हम मोबाईल में हर कीज़े को दिखा नहीं पाएंगे तो हमें one by one करना हुआ तो इस condition में हम क्या करेंगे तो इस condition में हम अपनी mobile YouTube को अपनी smart TV से connect करके directly हम वीडियो वहाँ प्ले कर सकते हैं तो चलिए आपको बता दूं कि यह कैसे किया जाए तो सबसे पहले हमें चाहिए एक smart TV and mobile तो सबके पास है तो चलिए आपको settings बता दूं अगर हमार at tv दोनों एक network से connected है तो हम directly play कर सकते हैं या फिर अगर नहीं हो रहा है तो हमें setting करनी होगी TV से mobile को link करना होगा तो सबसे पहले हम जाएंगे YouTube setting में फिर वहाँ जाके watchman TV से click करना है तो हमें जाना है link with tv code में and वहाँ जाके enter tv code पे click करना है जिसलिए उस पे click करेंगे वहाँ तो tv code मांगेगा तो tv code कहां से आएगा आप वहाँ directly जाके यहां how to get tv code पे click करके वहाँ चेक कर सकते हैं या फिर directly अगर आपको पता है तो आप यहाँ enter कर दीजिए and connect कर दीजिए and जो आप वीडियो अपने mobile YouTube पे click करेंगे यहाँ play होगा thank you friends अगर आपको मेर वीडियो अगैं